Hello friends, welcome to Manzil. आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगी बायोमेट्रिक इंस्ट्रक्शन लेटर की। ये वर्ड काफ़ी फैमिलियर होगा उन स्टूडेंट्स को जिनको ईमेल्स रिसीव हो रही हैं, बट फॉर्मली बड़े क्वेश्चंस आ रहे हैं इसको रिलेटेड कि हमें ईमेल्स अभी तक रिसीव नहीं हो रही और जिनको रिसीव हो रही है उनका ये है कि उनकी सबमिट नहीं हो रही। तो आज की इस वीडियो में मैं पहले बताऊँगी इसका रीज़न कि ये क्यों हो रहा है, और दूसरा जिनको ईमेल्स आ रही हैं तो उसके कैसे प्रोसीड करना है उसका प्रोसीजर बताऊँगी और बायोमेट्रिक कैसे सबमिट करना है। तो सबसे पहले जिनको रिसीव नहीं हो रहा उनका ये कारण भी हो सकता है क्योंकि अभी जो है उन्होंने फैमिली स्टे के लिए बायोमेट्रिक ओपन किया है। जैसे हमने लास्ट वीडियो में बताया था कि सबसे पहले जो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर को अभी तक तो बायोमेट्रिक ओपन हुई है सिटीज़ में, मुंबई, दिल्ली, चंडीगढ़, इन सब जगह में ओपन हुई है, बट ट्वेंटी फिफ्थ को ये एप्लीकेबल होगी। बट सबसे पहले जो प्रायोरिटी मिलेगी वो फैमिली स्टे को मिलेगी और उसके बाद सेकेंड दिसंबर में स्टूडेंट्स को प्रायोरिटी मिलनी शुरू होगी। सो, ये तो सबसे बड़ा रीज़न था कि जिनको ईमेल्स नहीं रिसीव हो रही, कुछ को नहीं रिसीव हो रही, पर जिनको रिसीव हो रही है उनका जो बायोमेट्रिक कैसे सबमिट करना है वो मैं आपको आज बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले जब आप बायो आपको जो ईमेल आएगी, जब आप वो ईमेल ओपन करोगे तो उसमें एक लिंक होगा, नीचे एक लिंक होगा, आपने वो क्लिक कर कर उसे ओपन करना है न्यू विंडो में। उसके बाद आ, मैं आपको इंस्ट्रक्शंस बताने जा रही हूँ, आप लैब भी ले सकते हैं इस वीडियो में, इसको नोट डाउन भी कर सकते हैं और देख भी सकते हैं कि प्लीज़ नोट द फॉलोइंग, ये आपको हेड टाइटल आएगा जब आप अपना लिंक ओपन करोगे तो उसमें जो सेकंड लाइन है उसमें लिंक होगा, तो आप आपने वो क्लिक करना है और उसमें आएगा आपका ऊपर हेडलाइन टाइटल में book an appointment. Book an appointment में सब आपने गो थ्रू करना है और नीचे जाके आपको थर्ड पॉइंट में ईमेल का एक बड़ा बड़ा ऑप्शन नज़र आएगा, वो आपको थर्ड पॉइंट में ऑप्शन नज़र आएगा, उसमें जाना है और उसमें ना लास्ट में ब्लू में लिखा होगा वेब फॉर्म, अपने वेब फॉर्म में जाना है। वेब फॉर्म में जाकर ही आपका जो बायोमेट्रिक है उसका प्रोसीजर स्टार्ट होगा। सो, जब आप वेब फॉर्म में जाओगे तो आपको एक न्यू विंडो खुलेगी, मतलब वो लिंक ओपन होगा वेब फॉर्म का, तो उसमें एक हेड टाइटल आएगा कोविड नाइन्टीन के अपडेट्स का, तो वो पूरा आप गो थ्रू कर लोगे। उसमें क्या लिखा है मैं आपको बता देती हूँ कि उसमें सबसे पहले तो ये लिखा है कि ट्वेंटी ट्वेंटियथ ऑफ नवंबर को सिक्स सिटीज़ में बायोमेट्रिक ओपन हुई थी, जो थी हमारी दिल्ली, जलंधर, चंडीगढ़, मुंबई, अहमदाबाद एंड बेंगलुरु। ये तो ये छः शहर जिसमें हमारा बायोमेट्रिक ओपन हुआ था। तो ये सारे पॉइंट्स जो कोविड नाइन्टीन की अपडेट है जो आपकी मेल में ही आ रहा है उसमें लिखा हुआ है।
फिर उन्होंने कहा है ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर जो बायोमेट्रिक है तो फैमिली क्लास को प्रायोरिटी मिलेगी, जैसे कि हमने पहले भी डिस्कस किया। उसके बाद जो है ओपन होगा ये कुछ शहरों में, उनका नाम है कैलकाटा, चेन्नई, हैदराबाद और पुणे। तो यहाँ पे ओपन होगा बाद में बायोमेट्रिक, ये ओपन होगा ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर को। बट ये भी फैमिली क्लास को प्रायोरिटी देंगे और स्टूडेंट को प्रायोरिटी आफ्टर सेकेंड दिसंबर मिलेगी। तो ये तो थे हमारे जो बुक एंड अपॉइंटमेंट के अंदर कोविड नाइन्टीन के अपडेट्स। तो उसमें उन्होंने स्टूडेंट्स के लिए कहा है कि सेकेंड दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी में उनका खुलेगा, तो उसका काफ़ी बड़ा आर्टिकल है, आपको वो गो थ्रू करना है। और उसमें नीचे एक ब्लैंक आएगा जिसमें आपने अपनी नियर बाय सिटी सेलेक्ट करनी है। फॉर एग्जांपल मैं पंजाब में रहती हूँ तो मैं अपनी नियर बाय जो सिटी है चंडीगढ़ सेलेक्ट करूँगी। फिर आपने उसमें जब आप सेलेक्ट करोगे तो उसमें कुछ आर्टिकल आएगा, आपने वो थोड़ा सा इंस्ट्रक्शन पढ़ लेना है, पढ़ लेना वैसे फॉर्मली होता है। उसके बाद उसके लास्ट में जब आप चंडीगढ़ डालोगे अपनी near by city for example, तो लास्ट में दोबारा वेब फॉर्म आएगा ब्लू में। तो जब आप वेब फॉर्म आप उसमें टैप करोगे तो एक न्यू विंडो खुलेगी, उसमें आएगा जो मेन बायोमेट्रिक सबमिशन का प्रोसेस है वो उसके अंदर है। तो उसमें आएगा आपकी अपॉइंटमेंट टाइप जो लिखा होगा और उसमें लिखा होगा शेड्यूलिंग, वो तो उसके अंदर मेंशन होगा। फिर आपके पास फिलिंग दी ब्लैंक्स आएंगे जिसमें आपके पास तीन ऑप्शन आएंगे, वैक का, दूसरा नंबर ऑफ एप्लीकेंट का और तीसरा बी आई एल नंबर. तो जो वैक है उसमें आपने अपना नियर नियर बाय जो सिटी है, जैसे कि मैंने कहा था फॉर एग्जांपल चंडीगढ़, वो फिल इन करना है। नेक्स्ट में आपका आएगा नंबर ऑफ एप्लीकेंट, तो उसमें आपने वन सबमिट करना है, जिसको जितनी आई, वैसे तो मोस्ट प्रोबेबली एक ही आती होती है, तो आपने वन सबमिट करना है। उसके बाद आता है बी आई एल नंबर. तो बी आई एल नंबर तो हमारा बायोमेट्रिक लेटर ही हुआ जो हमारा लेटर है। तो उसमें जो आपको ईमेल आया होगा ना, उसमें आपकी एप्लीकेशन नंबर होगा डिजिट्स में, आपने वो डिजिट्स वाला नंबर कॉपी करके यहाँ पे बी आई एल नंबर में सबमिट करना है। तो उसके बाद आपका होगा कंफर्म का ऑप्शन। जब आप कंफर्म करोगे तो वो आएगा not permit for the for this class, क्योंकि आप स्टूडेंट हो तो आपका परमिट नहीं होगा। ये अभी नहीं परमिट होगा क्योंकि अभी फैमिली क्लास के लिए प्रायोरिटाइज किया गया है बायोमेट्रिक को, बट सेकेंड ऑफ दिसंबर को ये स्टूडेंट्स के लिए भी प्रायोरिटाइज किया जाएगा। तो जब आप तब ईमेल को अपनी दोबारा भरोगे, क्योंकि जिनको रिसीव हो रही है, काफ़ी स्टूडेंट्स को रिसीव हो रहा है, तो उनका सबमिट नहीं हो रहा, तो ये प्रोसीजर है सबमिट का, तो आपको एजेंट के पास जाने की भी कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये आप सेकंड ऑफ दिसंबर में दोबारा जो है अपना फिल इन कर सकते हो और बायोमेट्रिक अपना सबमिट कर सकते हो। ये था पूरा आपका प्रोसीजर कैसे अपने अपना बायोमेट्रिक सबमिट करना है। और इसमें लास्ट पॉइंट मैं आपको इम्पोर्टेंट पॉइंट ये बताऊंगी कि ये जो होता है बायोमेट्रिक हमारे लेटर की जो इन्फॉर्मेटिव लेटर का प्रोसीजर है, ये सारा डिजिटलाइज्ड है। मतलब इसमें जब आप फिल इन करोगे तो आपको जो डेट है वो आपके अकॉर्डिंग नहीं मिलेगी, वो पीछे से ही ऑटो जनरेट होकर आपके पास आएगी। सो डेट और डे आपको नहीं अपने अकॉर्डिंग मिलने वाला, वो ऑटो जनरेट होकर ही आपके पास आएगा। बट आप हाँ सेंटर डिसाइड कर सकते हो, लाइक जैसे मैंने चंडीगढ़ सेलेक्ट किया था, तो आप सेंटर कोई भी अपना नियर बाय जो आपको साथ में लगता है वहाँ पे आपको सेलेक्ट कर सकते हो। और सेंटर के बाद जो आपको गिवन टाइम होगा, तो मैंने पहले पिछली वीडियो में भी ये कहा था कि जो आपको स्लॉट मिला होगा उस स्लॉट में पहले ही पहुंच जाना, क्योंकि अगर आपने इस बार सबमिट करा तो मोस्ट प्रोबेबली आपका नंबर बहुत लेट आएगा बाद में, क्योंकि नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स बहुत ज़्यादा है। तो last but not least second of December को स्टूडेंट क्लास खुलने वाला है और ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर को फैमिली क्लास खुलने वाला है। तो जिनको ईमेल रिसीव्स हो चुकी हैं सबसे पहले उनको कंग्रेचुलेशंस, और जिनको नहीं हुई है सो डोंट वरी, उनको हो जाएंगी। और अपना जो सबमिट है वो सेकेंड ऑफ नवंबर को और दिसंबर को आप सबमिट करना शुरू कर देना। सो होप ये वीडियो आपको बहुत हेल्पफुल होगी। अगर आपको कोई और प्रॉब्लम भी है या कंफ्यूजन भी है तो आप हमें कांटेक्ट भी कर सकते हैं, ऑनलाइन कांटेक्ट भी कर सकते हैं, या आप अपनी ओरिजिनल जो डॉक्यूमेंट्स हैं लेकर हमारे ऑफिस भी विजिट कर सकते हैं। Thank you.